ये शादी नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए। ये शादी नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, हरी मिर्च की कुल्फी है और चूस कर खानी है। बच्चे पे और बीवी पे एक बात याद आई, मेरे एक दोस्त की बीवी बस में जा रही थी, तो खड़ी हुई सफ़र कर रही थी, तो अचानक एक बच्चा खड़ा हुआ और बच्चे ने कहा कि आंटी आप मेरी जगह पे बैठ गए। तो उस औरत ने रख के उस बच्चे के मुंह पे चमाट मार दिया। नर्स ने मेरे दोस्त गुल खान से कहा, गुल खान मुबारक हो, आपके घर लड़का पैदा हुआ है। तो गुल खान क्या कहते हैं, वाह यार बड़ा जदीद टेक्नोलॉजी है, बीवी अस्पताल में, लड़का घर पे पैदा हुआ है। अभी कुछ दिनों पहले मुझसे मोबाइल छीना, इतनी तमीज़ से छीना है, इतनी तमीज़ से छीना है। मैं अपनी गाड़ी के गेट पे बिल्कुल ऐसे ही बैठा हूँ और गेट खुला हुआ है, अचानक एक DACOIT आ गया और आगे उसने मेरे यहाँ रख दिया और कहने लगा, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Rehan jamal Official में सबको दिल से सलाम, दिल से प्यार। पाकिस्तान, हिंदुस्तान और जहाँ जहाँ लोग देख रहे हैं सबको दिल से दुआएं, आप सब सलामत रहें। वो कहते हैं ना कि ये शादी नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए। ये शादी नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, हरी मिर्च की कुल्फी है और चूस कर खानी है। तो बीवियां आपको पता है हमारी है कि आजकल की बीवियां बड़ी खतरनाक बीवियां। अच्छा, पाकिस्तान की बीवियां या हिंदुस्तान की बीवियां हो, हमारे यहाँ की औरतें मैं कहता हूँ दुनिया की सबसे अच्छी औरतें। ये एक घंटा बुराई करने के बाद कहती हैं, अरे छोड़ो हमें क्या लेना। कर तो दी एक घंटा बुराई, हमें क्या लेना है। और औरतें बड़ी गुस्से वाली होती है। मुझे बच्चे पे और बीवी पे एक बात याद आई, मेरे एक दोस्त की बीवी बस में जा रही थी, तो खड़ी हुई सफ़र कर रही थी, तो अचानक एक बच्चा खड़ा हुआ और बच्चे ने कहा कि आंटी आप मेरी जगह पे बैठ गए। तो उस औरत ने रख के उस बच्चे के मुंह पे चमाट मार दिया। बच्चा रोने लग गया और रोते रोते कहने लगा कि भलाई का ज़माना ही नहीं है। ये कह के वापस बाप की गोद में बैठ गया। मेरे एक दोस्त अपनी बेगम के साथ शॉपिंग मॉल में घूम रहा है, हाथ पकड़े पकड़े घूम रहा है घूम रहा है। मैंने देखा, मैंने कहा यार इतने साल हो गए शादी को, अभी भी हाथ पकड़ के घूम रहे हो। कह रहा अबे यार हाथ पकड़ के थोड़ी घूम रहे हैं, बस जब भी हाथ छोड़ता हूँ किसी भी दुकान में घुस जाती है। अजीब है। एक बीवी अपने शौहर से कहने लगी कि अगर मैं तीन चार दिन के लिए नज़र ना आऊँ तो आप आपको कैसा लगेगा? तो शौहर ने खुशी खुशी बोला, बहुत अच्छा लगेगा। फिर बीवी एक दिन बाद नज़र नहीं आई, पीर को नज़र नहीं आई, हाँ? मंगल को नज़र नहीं आई, बुध को नज़र नहीं आई, जुमेरात को नज़र नहीं आई। फिर जुम्मे को आखिरकार जब आंखों की सूजन कम हुई तो भी थोड़ी थोड़ी नज़र आई। नर्स ने मेरे दोस्त गुल खान से कहा, गुल खान मुबारक हो, आपके घर लड़का पैदा हुआ है। तो गुल खान क्या कहते हैं, वाह यार बड़ा जदीद टेक्नोलॉजी है, बीवी अस्पताल में, लड़का घर पे पैदा हुआ है।
मेरे एक दोस्त की शादी होने वाली थी, तो शादी से एक दिन पहले उसकी होने वाली बीवी का मैसेज आया कि सुने हमारी शादी नहीं हो सकती, मेरी शादी कहीं और तय हो गई है। मेरा दोस्त टेंशन में आ गया। थोड़ी देर बाद फिर मैसेज आया, सॉरी ये मैसेज गलती से आपको कर दिया, किसी और को करना था। वो और टेंशन में आ गया। एक बीवी अपने शौहर से कहने लगी, सुने बात सुने, ये बताएं कि आ, मेरी सालगिरह का तोहफा कहाँ है? तो शौहर ने कहा, अरे क्या बात कर दी, वो देखो रोड पे सामने रेड कलर की गाड़ी खड़ी है। कहती हाँ हाँ हाँ, कहते इसी कलर की लिपस्टिक लाया। एक बीवी ने नमाज पढ़ी और फौरन हाथ उठाए दुआ के लिए। जैसी दुआ के लिए हाथ उठाए अचानक हाथ नीचे कर लिए। तो शौहर ने कहा, ये क्या किया बेगम, तुमने दुआ मांगे बगैर हाथ नीचे कर लिए? तो कहने लगी, मैं दुआ मांगने वाली थी, अल्लाह ताला आपकी सारी परेशानियां दूर करे, अचानक मुझे ख्याल आया कि कहीं मैं ना मर जाऊं। एक मियाँ बीवी क्लिनिक में गए, चेकअप करवाया, वापस बाहर आए तो बीवी कहने लगी, सुना आपने डॉक्टर ने क्या कहा है कि दूसरे दूसरे मुल्कों का दौरा करो, दूसरी दूसरी जगहों का दौरा करो, ज़रा तबीयत अच्छी होगी, तबीयत में हल्कापन आएगा, तबीयत बेहतर होगी, आ, तो आप ये बताएं कि कहीं चलें? तो शौहर ने कहा हाँ हाँ चलो। बीवी ने कहा कहाँ? शौहर बोला दूसरे डॉक्टर के पास। आ, मुझे दौरा करने का बहुत शौक है, तो मैंने सोचा कि इस दफ़ा किसी पागल खाने का दौरा करो। तो मैं एक पागल खाने का दौरा करने चला गया। वहाँ मेरी बड़े सारे पागलों से मुलाकात हुई। एक को मैंने देखा बिल्कुल सही सलामत साफ सुथरे कपड़ों में बैठा नजर आया। मैंने कहा यार आप तो बिल्कुल ठीक लग रहे हो, आप पागल खाने में कैसा है? तो कहने लगा यार मैं तो बिल्कुल ठीक था, असल में हुआ ये कि मैंने एक औरत से शादी कर ली। मैंने एक औरत से शादी कर ली जिसकी 18 साल की एक नौजवान लड़की थी। वो लड़की भी अपनी माँ के साथ मेरे घर में रहने लगी। इत्तेफाक से वो लड़की मेरे बाप को पसंद आ गई और मेरे बाप ने उस लड़की से निकाह कर लिया। तो इस तरह मेरी बीवी मेरे बाप की सास बन गई। कुछ अरसे बाद मेरी बीवी की लड़की जो मेरे बाप की बीवी थी उसके यहाँ औलाद हुई। ये बच्चा रिश्ते के लिहाज से मेरा भाई हुआ क्योंकि वो मेरे बाप का लड़का था, मगर उधर से वो मेरी बीवी का नवासा भी हुआ, तो गोया मैं अपने भाई का नाना बन गया। कुछ अरसे बाद मेरी बीवी की औलाद हुई तो मेरे बाप की बीवी सौतेले भाई की बहन बन गई, मगर उस बच्चे की दादी भी हो गई क्योंकि वो उसके शौहर यानी कि मेरे बाप का पोता था। तो इस तरह मेरा बच्चा अपनी दादी का भाई बन गया और मेरी सौतेली माँ यानी मेरी बीवी की लड़की मेरे बच्चे की बहन बन गई। मेरा बच्चा मेरा मामू बन गया और मैं उसका भांजा, हालांकि मैं खुद उसका नाना भी हूँ। तो सर मेरे बाप का बेटा जो मेरी बीवी की लड़की का बेटा है वो मेरा भाई भी बना, मेरा नवासा भी बना, बस इसीलिए मैं पागल बना। अच्छा, आजकल औरतें बच्चों में बड़ी मकबूल है। मैंने एक बच्चे से पूछा, मैंने कहा बेटा ये बताओ कि मर्द में और औरत में क्या फर्क है? तो बच्चा कहने लगा अंकल सिंपल है, सिंपल है। देखिए औरत जो होती है ना वो एक ही मर्द से उम्मीद रखती है। मैंने कहा और मर्द? बोला मर्द सारी औरतों से एक ही उम्मीद रखता है।
अच्छा मैं सोच रहा हूँ कि काश के लोगों में तमीज़ भी इंस्टॉल की जाती तो कितने मसाइल हल हो जाते। आजकल तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं है, लेकिन एक है चीज़ ऐसी और कुछ लोग हैं ऐसे जो बहुत तमीज़ वाले हैं, वो हैं डाकू। यकीन करें अभी कुछ दिनों पहले मुझसे मोबाइल छीना, इतनी तमीज़ से छीना है, इतनी तमीज़ से छीना है। मैं अपनी गाड़ी के गेट पे बिल्कुल ऐसे ही बैठा हूँ और गेट खुला हुआ है। अचानक एक Dacoit आ गया और आगे उसने मेरे यहाँ रख दिया और कहने लगा, गधे का बच्चा हिलेगा तो मार दूंगा, निकाल। मैंने कहा मैं निकाल रहा हूँ लेकिन मैं हिलूंगा, हाँ, कहीं तू मार दे। और कुछ दिनों पहले ऐसा ही हुआ, एक जगह मैं मोटरसाइकिल पे जा रहा हूँ, तो मैं जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, तो मैंने देखा कि दो लड़के इधर बाइक पे, दो लड़के इधर बाइक पे। एक ने मुझे दूर से दिखाई है, बोला हाँ भाई देख ली? मैंने कहा हाँ देख ली। कहा आ जाओ। मैंने कहा आ जाओ। वहीं मेन रोड पर रोक लिया, मैंने गले में हाथ डाल दिया और गले में हाथ डाल के कह रहा और सुना। मैंने कहा तू सुना। कह रहा बस यार चल रहा है सिलसिला, मोबाइल है तेरे पास? मैंने कहा हाँ है ना। कह रहा दे ना। मैंने कहा ले ले। बोला और सुना। मैंने कहा तू सुना। बोला बस यार कर रहे हैं काम हम, चल रहा है सिलसिला। मैंने कहा यार एक काम कर भाई, सिम दे दे यार। हाँ सिम ले ले, सिम दे दे यार इसको, सिम दे दे। बोला और सुना। मैंने कहा तू सुना। मैंने कहा बस यार चल सिलसिला चल रहा है। मोबाइल वोबाइल लिया, सिम में मुझे वापस दी। बोला और सब साइड है? मैंने कहा आप सब साइड है। और सुना। मैंने कहा तू सुना। बोला भाई ये क्या क्या वो मैं खड़ा रह गया, पीछे कुछ लोग खड़े मुझे देख रहे थे, मुझे देख के क्या कह रहे हैं, हाँ क्या हो गया? मैंने कहा और सुना। तुम्हें बता के क्या हो जाएगा फायदा। तो आखिर में बात मैं ये करता चलूंगा कि thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा यकीनन, कमेंट्स करना मत भूलिएगा और चैनल को लाइक भी कीजिएगा। अगले कंटेंट तक के लिए Rehan jamal को, अपने दोस्त अपने भाई Rehan jamal को दीजिए इजाजत। अगले कंटेंट में आपसे मुलाकात होती है, जब तक के लिए तमाम प्यार करने वालों को दिल से फी अमान अल्लाह।